आप सभी को हमारे चनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो में हम डिसक्स कर रहे हैं रियल एनलाइसिस पर बीस्ट टॉपिक सीक्वेंस इस वीडियो में जाने की सीक्वेंस क्या होती है कि इसके कितने टाइप सोते हैं कैसे इस पर बीस एक्वेंबल देखेंगे और सिक्वेंस की रेंज क्या होती है और इस पर कई इंपॉर्टन नोट भी हम जानेंगे इस वीडियो में तो आप से घुजारिश होगी कि वीडियो को बिना स्किप कीवें एंड तक जरूर देखें और वीडियो अच्छी लेंगे तो प्रीस लाइक जरूर करें तो सबसे बहुत करते हैं कि सेक्वेंस होती है कहते हैं लेट एश पी एनी नौन एंपटी सेट आपका कोई एस एक ऐसा नौन एंपटी सेट होना चाहिए फिर क्या होता है आफ फॉंक्शन हूस डॉमें इन इ इस कॉल्ट है सिक्वेंस इन दसेट एश सिक्वेंस के डाइप क्या से होते हैं अभी मैं इस चीज को क्लिए और चीज़ गरूंगा जब हम इस पर एक्जांबल देखेंगे तो अब इसके टाइप देखते हैं सबसे बात करते हैं रियल सिक्वेंस की इसकी डेफिनिशन क्य सिक्वेंस ओफफ रियल नंबर है और इसको दिखाने का जो तरीका गया होता है छ थार्फ तरहएं था सिंबल तो यह नीक इन चैентов पर औकEx and एक लिए मं corrupt 8, 27, 64 यह है सीरी चल रही है जिसको सीक्वेंज आपको क्लिय लिए दिख्रा वहां वन का मतलब होता है वन का क्यूग एड कम अनलब बहुते टुम का क्यूग 27 का मदल्दा बहुता थ्रीका क्यों याने कि यह चल रहा है एंका क्यों यह भी हमारा सिम से सीक्वेंस दिनों का दिनूशन और यह भी सीक्वेंस में दिनूशन एक ही बात है यह चीज कि आपको चलिए स्टूशन दिए लेदे हैं इस पर बेस्ट ऐसे की और यह अमदेखी हुआ हमारी एस बन नहीं तो और टू वन उपन टू बन फोर एसे चल रहा है तो वन उपर फिक्स है तो यह गता हैं चैनल कर रहा है यह तो इंधा 2, 3, 4, 5, तक एन नम तक तक तो यह ना किया है अगर आप अगर आप क्लियर रिफिर करना चाहते हैं तो एक सीरीज यह समांतर सर्णी है एक अपी है उसका एन वा पत क्या होता है एक फ्लस एन मानस वा इनुट ली तो एम और यह यहां आयां ऱ। टो एम आपन रखे वन ओर d आप अपर अगर अगर आप यहां घ्या करें तो हमें यह न मिल जाए कट तब ही यहां आया यहां थेमिटलिए सिल्ली जो एन अपर अपन फुइंस सीक्वेंश एं अपन टो त्र plus 1 upon 2, either minus 1 upon 3 है यह plus 1 upon 4 है यहनि कि यहनिकर वबल्ट 1 है टेकिन दिफरेंट ही plus और minus कही हा रहा है और पडेंड भ्रशन भार है तृसफ़ मैं और यहरा है तो इशे यहनै टेकिन स्ञेल क्या है ड्ट 2 है पर पर पहीं और क्वार सथे और पर माइनस है एवन पर ब्लस यान की मैनस ऑन की पावर एन अब इसमें कहादा है रिक्वर्शन फॉर्मूला वो क्या होती है देखिए इसमें से एक कम करके मुझे एनस टम बनाना है अकॉर्दि दिस रूल तो जब है इसकी मदल से बनाएंगे ना इनस टम तो आपका सेरीज बन जाएगे और सिक्वर्श बन जाएगा तरिकी पावर एनस वन की रूप में और जहां पर एन की वैलोगी पो एक एक से बढ़ी होगी तो इस टैप के जब सिक्वर्श होते हैं उसे हम बनाते हैं रिक्वर्शन फॉर्मूला से हैं अब हम बात करते हैं रेंज अफ सिक्वर्श की कि रेंज अफ सिक्वर्श क्या होता है आपके पास कोई सिक्वर्श है सेट अफ और डिस्टिंक्स टम क इसे सिक्वेंस में जो डिस्टिंक टम जितने होते हैं सपोस्केजिँ आरे बास चेक्वेंस जिसमें वन टू ठीलिक वाई न्वत्च तो झो फीलिमंत यह सिक्वेंस का रेंघ है ठीक एक एक एक्जामबल दे लेते हैं इस पर रेंज ऑफ त्य सीक्वेंस माइन वन की पावरेन जिफ दो ही हो सकते हैं अब अब एवन नमबर पर प्लस का वं देगा और और नमबर पर एंग मैनस का वं देगा चाहिए अब आं कुछ भी रखें तो यह दो ही टम हैंगे तो यह करें जो और वो जो रेंग आव फाइन जाट रोगा किसमें नमबर आफ एलमेंट फाइन जाएट है दो हैं अब हम बात करतें दूसरा एक्जामबल फरेंज फरेंज फीक्वेंस वन अपोन और यह एन बिलॉंगर रहें नेच्रल नमबर में गार रहें प्रिक इन फाइ सेक्वेंस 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 जिसके अंदर एक ही टम बार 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 रिपीट होगा उस तरीके की सीक्वेंस को कॉंस्टेंट सेक्वेंस बोलते हैं फॉर एक्जामबल हमारा सेक्वेंस जैसे की सेक्वेंस में ए ए ए सपोस्ट कि सौ बार ए आ गया लेकिन आपका जो सी होगा और एक ही बार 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 आ रहा तो यह कॉंस्टेंट सीक्वेंस है तो आई हो यह चीज आपको समझ में जरूर आई होगी आने वाले वीडियो में इस पर बेस्ट और बीच डिटिल में जांकर ही रहते रहेंगे और फिर जब हम सब सारा कॉंस्टेप्ट सी लेंगे तो